हेई फ्रेंट्स वालकम बाक तो माई चानल तो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आप बेस्ट वाच को कैसे घर पे यूज करके उसको डेकॉरेट कर सकते हैं तो उसी के रिगार्डिंग आज मेरा ये वीडियो होने वाला है उमीद है आपको पसंद आएगा इसमें मैंने हमारे पास जो एक वाच थी वो खराब हो गई थी काफी टाइम से तो वो पड़ी होई थी तो उसी का यूज किया है और जिसका जिसमें की मैंने फॉम ग्लीटर शीट का यूज किया है उसकी फ्लावर्स से मैंने ये जो आप फ्लावर्स देख रहे हैं ये मैंने कटिंग करके रख लिये थे जिसका की यूज मैं आप डेकोरेशन के लिए करूँगे इसमें और आप अपने कोडिंग बन वाइबन फ्लावर्स इसमें पेस्ट करते जाएंगे विद रहल पोफ एविकोल या आप होट ग्लू स्टिक का भी यूज कर सकते हैं और इसमें आप क बुट्टी से बुध्ध का स्टैचू बना सकते हैं या कोई और भी डेकोरेशन आप कर सकते हैं बाट मैंने यहां पर फोम ग्लीटर शीट का यूज किया है जिसके की फ्लावर्स की कटिंग करके मैंने पहले रख ली थी और यह इसमें लीव्स का भी मैंने यूज किया है जैसा कि आप मेरे वीडियो में देख सकते हैं और यह पूरा बनने के बाद काफी अच्छा लोग आ रहा था इसका आपको फोम ग्लीटर शीट स्टेशनरी शॉप पर एजिली अवैलेवल होती है टैन रुपीज की एक शीट मिल जाती है जिसमें आप देर सारे फ्लावर्स या जो भी आप बनाना चाहें बना सकते हैं और इसमें मैंने कुछ स्टोंस या पर्ल्स का यूज किया है और इनकों की अब मैं इसमें पेस्ट करने वाली हूँ चिपकाने वाली हूँ और इसकी जगा आप कुछ और चीज का भी उस कर सकते हैं इस तरीके से जो भी स्टों या मोती मेरे पास रखे हुए थे मैंने सारे इसमें लगा दिये हैं वन बाई वन और अगर आपके पास कुछ और भी वह चीजें हो जो खराब पड़ी हो आपके पास तो वह आप यूज कर सकते हैं मतलब कि जो किसी काम की नहीं है जो अब मैंने सारे स्टोंस इसमें लगा चुकी हूँ दैन नेक्स्ट स्टेप मैं अब मैं इसमें कुछ हाट शेप्स भी कटिंग कर लूँगी जैसे की मैं अब वीडियो में देख रहे हैं और अभी जो इसका बॉटम एरिया है नीचे साइट का जो एरिया है उसमें सारे फ्लाव जो मैंने हाट शेप्स कर्ट करके रखे हैं उसकी सारी कटिंग मैं नीचे लगा दे रही हूँ क्योंकि वो मुझे थोड़ा खाली-खाली सा लग रहा था तो इसको भी मैंने थोड़ा फेल कर दिया है और आप चाहे तो इसकी जगह कुछ और भी क्रियेटिविटी अपनी दिखा सकते हैं बट मैंने यहां पर फोम ग्लेटर शीट के होड़ शेप का यूज किया हुआ है इस तरीके से वन वाई वन हम सारे होड़ शेप जो हैं उनको पेस्ट कर देंगे इसमें मेक शूर की इसमें आपने अच्छा हॉट ग्लू का यूज कर सकते हैं क्योंकि इनके निकलने के चांसे जादा होते हैं या फिर आप इसकी जगह डबल साइड़ टेप का भी यूज कर सकते हैं तो वो काफी टाइम तक इसमें लगा रहेगा सो अब मैंने सारे हाट शेप्स जो मेरे पास थे इसमें पेश कर दिये हैं थोड़ी सी जगह और खाली बाकी हैं तो मैं उसको भी इनी से फिल कर दूँगी दैन इसके बाद हमारी वाच टोटली रेडी हो जाएगी और फ्रेंड्स कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया दान प्रीज डू लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल प्रेंड्स कैसा लाइब तो मैं जाएब तो मैं चैनल